Hi everyone, welcome to Quant Study. जैसे कि आप सब जानते हैं, हम यहाँ physics पोर्शन ACCOUNTS ASSISTANT का डिस्कस कर रहे हैं और आज हम डिस्कस करने वाले हैं लाइट टॉपिक फिज़िक्स का। लास्ट लेक्चर में हमने वेव टॉपिक किया था और उसके कुछ एमसीक्यूज़ भी मैंने आपको दिए थे। तो लाइट शुरू करने से पहले हम वो एमसीक्यूज़ डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट एमसीक्यू है, The velocity of sound in moist air is more than in dry air because moist air has, जो साउंड की वेलोसिटी है मॉइस्ट एयर में ज़्यादा होती है ड्राई एयर से, क्योंकि मॉइस्ट एयर हैज़, इसका आंसर है second, less density than dry air. उसकी मॉइस्ट एयर की डेंसिटी कम होती है ड्राई एयर से। ऐसा क्यों होता है? मॉइस्ट एयर में प्रेजेंट होती है वाटर और जो ड्राई एयर है उसमें प्रेजेंट होती हैं बाकी वाली गैसेस जैसे नाइट्रोजन, ऑक्सीजन। जो वाटर है इसकी डेंसिटी कम होती है देन नाइट्रोजन से, तो अगर इसकी डेंसिटी कम होगी तो मॉइस्ट एयर की भी डेंसिटी कम होगी। तो आई थिंक आपको ये समझ आ गया होगा कि मॉइस्ट एयर की डेंसिटी कम होती है ड्राई एयर से और क्यों होती है। सेकेंड क्वेश्चन है the unit of noise pollution is, ये हम काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं अपने लास्ट लेक्चर में। यूनिट क्या है नॉइज़ पोल्यूशन का, इसका आंसर है डेसिबल। देन हमारे पास थर्ड क्वेश्चन है the range of frequency of ultrasonic wave is, इसका आंसर क्या है मोर देन 20 किलो हर्ट्स। हम 20 किलो हर्ट्स को 20,000 हर्ट्स भी कह सकते हैं। देन फोर्थ क्वेश्चन है which of the following phenomena is not shown by sound waves. Sound waves कौन कौन से फिनोमिना शो नहीं करते हैं? वो रिफ्लेक्शन शो करती है, डिफ्रैक्शन शो करती है, इंटरफेरेंस शो करती है, लेकिन पोलराइजेशन कभी भी शो नहीं करते। सो, इसका आंसर क्या आ जाएगा? 4, पोलराइजेशन। फिफ्थ है if the ratio of amplitude of wave is six is to nine then intensity is. Intensity क्या होता है? एम्पलीट्यूड का स्क्वायर होता है। अगर एम्पलीट्यूड 6 है इज टू नाइन है देन इंटेंसिटी क्या हो जाएगी? इनका स्क्वायर हो जाएगी। जैसे 6 का स्क्वायर 9 का स्क्वायर, क्या आंसर आ जाए? 6 6 36 एंड 9 एंड 81। तो इसका आंसर आ जाएगा 2। हमेशा एम्पलीट्यूड जो है वो इसका हाफ होता है, तो इंटेंसिटी क्या हो जाएगी? उसका स्क्वायर हो जाएगी। 6 का 36, 9 का 81। सो इसका आंसर क्या है? सेकंड, 36 इज टू 81। तो ये कुछ एमसीक्यूज थे जो मैंने लास्ट लेक्चर में दिए थे। आई होप ये आपको समझ आ गए होंगे। अगर आपने ये नहीं किए तो आप लास्ट लेक्चर देख सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है लाइट।
लाइट क्या है? लाइट प्रोपगेट करती है एज अ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। किसके बीच में? यूवी एंड इंफ्रारेड रीजन के बीच में ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की तरह प्रोपगेट करती है, फ्लो करती है। ये एक ट्रांसवर्स वेव है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, हम वही डिस्कस करेंगे क्योंकि हमारे एग्ज़ाम्स में ये, ये बहुत कम मार्क्स का एक टॉपिक, अ, पोर्शन है। फिज़िक्स अराउंड थ्री और, अ, फाइव मार्क्स का टू या थ्री क्वेश्चंस आएँगे इन पे। तो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं हम सिर्फ वही डिस्कस करेंगे। सो, सबसे पहले हमने क्या देखा, लाइट क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है यूवी एंड इंफ्रारेड रीजन के बीच में, और ये एक ट्रांसवर्स वेव है। ट्रांसवर्स वेव, और इसे कोई भी मटेरियल मीडियम नहीं चाहिए होता अपने प्रोपगेशन के लिए। कौन कौन से फिनोमिना लाइट शो करती है? ये reflection, refraction, interference, diffraction, scattering and polarisation. Light जो है वो पोलराइजेशन भी शो करती है। लाइट एक डुअल नेचर की है जिसमें वेव एंड पार्टिकल नेचर आते हैं। स्पीड लाइट की कितनी है? थ्री इंटू टेन की रेज पावर एट मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर। और ये जो स्पीड है लाइट की ये वैक्यूम में होती है, V A C W M, ये वैक्यूम में होती है। स्पीड ऑफ लाइट इसकी ये वैक्यूम में है। स्पीड ऑफ लाइट सबसे पहले मेजर की थी रोमर ने। रोमर एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने सबसे पहले मेजर की थी ये स्पीड। और सबसे ज़्यादा स्पीड लाइट की वैक्यूम में होती है एंड एयर में होती है। आई होप ये कुछ पॉइंट्स हैं, ये आप अच्छे से समझ रहे होंगे और इन्हें डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। का-, काफ़ी time एग्जाम्स में क्वेश्चन आते हैं कि लाइट का नेचर कैसा है, तो यहाँ पे हम डिस्कस करें लाइट का कैसा है, डुअल नेचर, एक wave nature and particle nature. ये दोनों नेचर, अ, जो है वेव नेचर और पार्टिकल नेचर, ये अलग-अलग साइंटिस्ट ने दिए थे। तो स्पीड लाइट की थ्री इंटू टेन के रेज पावर एट है जो वैक्यूम में है और इसे मेजर किया था रूमर ने। नेक्स्ट जो इसके बाद हमारा टॉपिक है वो है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है? रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को हम म्यू से डिनोट करते हैं एंड इसका formula speed of light in vacuum to speed of light in medium. Vacuum में जितनी भी लाइट होगी उसको हम डिवाइड करेंगे मीडियम में लाइट की जितनी भी स्पीड होगी उससे डिवाइड करेंगे। तो होता क्या है, जैसे जब हमारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स स्मॉल होता है तो जो वेलोसिटी है लाइट की वो ज़्यादा हो जाती है। ये कुछ इम्पोर्टेंट, ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इसकी फॉर्मूला क्या है और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा वेलोसिटी ऑफ लाइट ज़्यादा होगी। जो वेलोसिटी है लाइट की, लाइट की वेलोसिटी है वो हमेशा इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मतलब म्यू के। इसके अगर इसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होगी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होगी तो वेलोसिटी कम हो जाएगी लाइट की, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगी तो वेलोसिटी ज़्यादा हो जाएगी। लाइट जो है सन से अर्थ तक पहुँचने के लिए 8 मिनट्स 19 सेकेंड्स का time लेती है। और लाइट जब मून पे पड़ती है, सन से मून पे जाती है, वहाँ से रिफ्लेक्ट होके जब अर्थ पे पहुँचती है तो मून से अर्थ तक पहुँचने के लिए लाइट सिर्फ 1.28 सेकेंड्स लेती है। ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। देन इसके बाद हमारा एक और टॉपिक आता है reflection of light. Reflection of light क्या होती है? मान लो ये एक सरफेस है, लाइट यहाँ, ये सन है, यहाँ से लाइट यहाँ पे सरफेस पे पड़ती है और यहाँ से वापस आ जाती है। तो ये क्या हो रही है? रिफ्लेक्ट हो रही है लाइट जब वापस आ रही है। जब भी लाइट किसी सेम मीडियम में जाके सरफेस के ऊपर स्ट्राइक करती है और वहाँ से वापस आ जाती है, हम इसे क्या बोलते हैं? ये क्या कर रही है? रिफ्लेक्ट हो रही है। अगर रिफ्लेक्टिंग सरफेस हमारा स्मूथ हुआ तो रिफ्लेक्शन रेगुलर होती है और रिफ्लेक्टिंग सरफेस रफ हुआ रिफ्लेक्शन इरेगुलर होती है। ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है इसमें। इसके बाद इसके laws of reflection, two laws of reflection है। फर्स्ट क्या है? Reflected ray normal, reflected ray normal and incident ray all lie in the same plane. ये यहाँ पे रिफ्लेक्टेड रे नहीं आएगा, ये कुछ मिस्टेक है। यहाँ क्या आएगा? Incident ray, incident ray, incident ray. Incident ray कौन सी होती है? जैसे सन से जो रे आ रही है वो कौन सी होगी? इंसिडेंट। जो सोर्स से रे पड़ती है कहीं पे वो इंसिडेंट रे होती है। फिर रिफ्लेक्ट करके जो बैक आती है रे वो रिफ्लेक्टेड रे होती है। और नॉर्मल क्या आ गया? इसके बीच का जो ये 90 डिग्री का ये एंगल बनता है, ये क्या है? एक नॉर्मल है। तो इंसिडेंट रे, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे ये सारे के सारे सेम प्लेन में आते हैं। ये था इसका फर्स्ट लॉ। सेकेंड लॉ क्या है? Angle of incidence always equal to the angle of reflection. अब मैंने आपको बताया ये इंसिडेंट है, ये रिफ्लेक्शन है, ये बीच में जा रही है, इसमें नॉर्मल। ये जो एंगल होगा ये इंसिडेंट का एंगल होगा जिसे हम आई से डिनोट करते हैं, और ये बीच वाला जो एंगल होगा ये रिफ्लेक्ट, ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होगा जिसको हम आर से डिनोट करते हैं। और आई, एंगल आई जो होगा वो हमेशा एंगल आर के इक्वल होता है। ये इसके टू लॉज थे। आई होप ये आपको समझ आ गए हो। Reflected ray, normal, reflected incident ray, normal और रिफ्लेक्टेड रे सारी की सारी सेम प्लेन पे आती हैं। Angle of incidence always equal है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के। देन उसके बाद है reflection from plane mirror. Plane mirror से किस तरह से रिफ्लेक्शन होती है।
जैसे हम नॉर्मल मिरर में देखते हैं, वहाँ पे हमारी रिफ्लेक्शन किस तरह से हम डेली मिरर ये यूज़ करते हैं, वो एक प्लेन मिरर है। उसमें क्या होता है, size of image is equal to the size of object. जितनी इमेज की साइज़ है उत, जितनी ऑब्जेक्ट की साइज़ होगी उतनी ही हमें इमेज दिखेगी। Size of image is equal to size of object, ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। सेकंड क्या है, distance of image from the mirror is equal to distance of object from the mirror. होता क्या है, जब भी हम मिरर के पास जाते हैं, मिरर में जो हम डेली यूज़ करते हैं मिरर, उसमें क्या होता है, आप देखते हो कि अगर आप अपनी रिफ्लेक्शन मिरर में देख रहे हो, आप देखते हो जितने आपकी हाइट है उतनी ही इमेज की हाइट दिखेगी मिरर में। ये फर्स्ट पॉइंट था। सेकेंड पॉइंट क्या है, इमेज के मतलब ये जो ऑब्जेक्ट है, आप हो, मतलब आप एक ऑब्जेक्ट हो, आप मिरर से जितनी दूर जितने डिस्टेंस पे खड़े रहोगे, जो आपकी इमेज है वो भी उतने ही दूरी पे बनेगी। ये ए सेकेंड पॉइंट है इसका। थर्ड पॉइंट क्या है, minimum size of mirror required to see the full image is, the minimum size कितना चाहिए। अगर आपकी हाइट इतनी है तो अगर आपको अपनी पूरी इमेज देखनी है उस मिरर में, तो मिनिमम जो साइज़ है मिरर का वो कितना होना चाहिए आपके हाफ में। यहाँ पे बड़ा भी हो सकता है, लेकिन जो इसमें आपको पूरी इमेज दिखे आपकी अपनी, तो वो हाफ साइज़ हो मिरर का, उसमें आप अपनी पूरी इमेज देख सकते हैं। इसके कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हमें याद रखने जो एग्ज़ाम्स में डायरेक्ट आते हैं। क्या है, focal length of the plane mirror is infinite. Plane mirror की फोकल लेंथ इन्फिनाइट होती है, पावर ज़ीरो होती है एंड लीनियर मैग्निफिकेशन उसका वन होता है। लीनियर मैग्निफिकेशन वन होता है। और अगर object move towards a plane mirror with speed v, the image move toward the speed 2v relative to, to the object. इसका क्या मतलब हुआ, ये एक मिरर है, मिरर में आप जितनी फास्ट आगे मूव करेंगे, जो इमेज है उसे डबल स्पीड में मूव करेगी आपके आगे। अगर ये we speed में मूव कर रही है तो इसका डबल क्या हो जाएगा, टू we. इस तरह से वो मूव करेगी। और अगर आप जितनी स्पीड से दूर जा रहे हैं उससे डबल स्पीड से इमेज भी दूर जाएगी। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे लाइट के। देन उसके बाद कुछ और टर्म्स हैं जो इसमें यूज़ की जाती है। मैक्सिमम ट्रांसपेरेंट, ये तो हम सभी को पता है ट्रांसपेरेंट क्या होता है। जिस भी ऑब्जेक्ट में से, जिस भी ऑब्जेक्ट में से लाइट जो है वो पास हो जाती है, लाइट पास हो जाती है, हम इस साइड से दूसरी साइड तक आसानी से देख सकते हैं, वो क्या होता है, ट्रांसपेरेंट होता है।
जिस तरह से ग्लास, ग्लास हम देखते हैं, ग्लास को क्या होता है, हम एक साइड से देखते हैं, हम दूसरी साइड तक देख सकते हैं ना। विंडो पेन होते हैं, विंडो पेन में भी हम एक साइड से दूसरी साइड तक देख सकते हैं। वो क्यों देख सकते हैं? क्योंकि लाइट जो है वो पास हो रही है, वो रिफ्लेक्ट नहीं हो रही है, वो पास हो रही है। तो allow most of the incident light to pass through them, तो उसे हम क्या बोलते हैं? ट्रांसपेरेंट। देन सेकेंड हमारा आता है ट्रांसलूसेंट। ट्रांसलूसेंट क्या होता है? जिसमें थोड़ी सी लाइट पास हो जाती है, थोड़ी सी इंसिडेंट लाइट पास हो जाती है, मतलब हमें धुंधला धुंधला दिखता है। एग्जाम्पल है ऑयल्ड पेपर और आईलिड्स। आईलिड्स में क्या, जब भी आप हम आंखें बंद करते हैं हमें पता चल जाता है कि लाइट ऑन है या ऑफ है। तो वो क्या है, वो एक ट्रांस एग्जाम्स में मैक्सिमम time आता है ये कि हमारी आईलिड्स किस तरह के, ट्रांसपेरेंट, ट्रांसलूसेंट, ओपेक क्या है। वो ओपेक नहीं है, वो ट्रांसलूसेंट है। और ऑयल पेपर भी ट्रांसलूसेंट की एक एग्जाम्पल है। ओपेक क्या होता है, जिनके हम आर पार नहीं देख सकते। एग्जाम्पल वुड, कोई भी वुड है, हम क्या, हम एक जगह उसके आर पार नहीं देख सकते, हमें सिर्फ वुड तक ही दिखाई देगा, हमें नहीं दिखाई देगा कि उसकी दूसरी तरफ क्या है। हमारी वॉल है, दीवार है, दीवार के हम दूसरी तरफ नहीं देख सकते कि क्या है। तो ये सब क्या है, ओपेक है और इसमें से इंसिडेंट लाइट पास नहीं होती है। फिर आता है हमारा एक टर्म अम्ब्रा। अम्ब्रा क्या होता है? Region in which no light reaches, जहाँ पे बिल्कुल भी लाइट ना पहुँचे, बहुत अंधेरा हो, उस रीजन को हम अम्ब्रा कहते हैं। पिनम्ब्रा क्या होता है? रीजन जिसमें थोड़ी थोड़ी सी लाइट पहुँचे, वो पिनम्ब्रा रीजन होता है। आई होप आपको ये टर्म समझ आ गई होंगी। और बस आज के लिए बस इतना ही था लाइट में। तो थैंक यू सो मच।